आज के ज्योतिष प्रोग्राम में एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक पर जानकारी देने वाला हूं। आपकी शादी कब, कहां, किससे होगी, इसे आप बहुत आसानी से पता कर सकते हैं। आपको किसी भी ज्योतिषी से पूछने का जरूरत ही नहीं पड़ेगा। आपके तीनों प्रश्नों के सटीक जवाब आज के इस विडियो में प्राप्त होने वाले हैं। आपकी शादी कब होगी, आपकी शादी कहां होगी, आपकी शादी किससे होगी, इसे वैदिक astrology में कैसे समझते हैं। ज्योतिष शास्त्र की जो कठिन भाषा है उसको मैं बिल्कुल सरल शब्दों में आपके सामने रखने वाला हूं। जिन लोगों को ज्योतिष शास्त्र की बिल्कुल एबीसीडी भी नहीं पता हो, ऐसे लोग भी पता कर सकते हैं शादी कब होगी, कहां होगी, किससे होगी, कैसे पता करेंगे। जानकारी देने से पहले बता दूं, जो लोग पहले बार मेरा विडियो देख रहे हैं, पहले बार Jyotish guru ji YouTube channel पर आए हैं और विशेष करके मैरिज से रिलेटेड बिल्कुल सटीक जानकारियां हमेशा प्राप्त करना चाहते हैं, जैसे शादी कब होगी, कहां होगी, किससे होगी, कैसा जीवन साथी मिलेगा और जल्दी से जल्दी शादी का रिश्ता पक्का होने के लिए कौन से कारगर उपाय करें। तो इस प्रकार की सटीक जानकारियां हमेशा प्राप्त करने के लिए आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए Jyotish guru ji YouTube चैनल को। सब्सक्राइब करना आपके लिए बिल्कुल फ्री होता है, लेकिन कोई भी मेरा नया विडियो आएगा सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा और आप आसानी से मेरे विडियो देख सकते हैं, हमेशा मेरे साथ जुड़े रह सकते हैं। तो चलिए प्रिय दर्शकों, विषय पर चलते हैं। शादी कब होगी, शादी कहाँ होगी, शादी किससे होगी। तो इसमें सबसे पहला प्रश्न लेते हैं हम, शादी कब होगी। देखिए, शादी कब होगी, कहाँ होगी, किससे होगी, इन प्रश्नों का ज्योतिष शास्त्र में सटीक जवाब प्राप्त करने के लिए विविध प्रकार के सूत्र हैं, विविध प्रकार के कैलकुलेशन हैं, अलग-अलग प्रकार के नियम हैं। इन सभी सूत्रों के बीच से मैं ऐसे सूत्र बताऊंगा जो मैंने लाखों कुंडलियों के साथ अनुभव करके देखा है और मेरे अनुभव में बिल्कुल शत प्रतिशत सटीक बैठते हैं। तो सबसे पहला हम प्रश्न लेंगे, शादी कब होगी। तो ये जानने के लिए जिन लोगों के पास अपनी जन्म कुंडली बनी हुई है, अपनी जन्म कुंडली निकाल लें। आपकी जन्म पत्रिका के दूसरे या तीसरे पेज पर लग्न कुंडली के नाम से ऐसा नक्शा बना हुआ होगा कुंडली का, ठीक है। आपको चाहे कुछ भी नहीं आता हो, थोड़ा सा दिमाग लगाना है, आप निश्चित रूप से समझ जाएंगे। आप अपने लिए भी पता कर लेंगे और दूसरे लोगों को भी बता सकते हैं। उदाहरण के तौर पर हम साइड में ये कुंडली लेते हैं। आप अपनी जन्म कुंडली में लग्न कुंडली वाला चार्ट निकाल लीजिए। नक्शा इस तरीके से बना हुआ होगा। फर्क इतना है कि इस कुंडली के जिस खाने में जो अंक लिखा हुआ है, आपकी कुंडली के किसी भी खाने में कोई भी अंक लिखा हुआ हो सकता है और आपकी कुंडली के किसी भी खाने में कोई भी ग्रह बैठा हुआ हो सकता है। इस बात को सबसे पहले आप दिमाग में बिठा लो, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है ना। साइड में जो कुंडली है, यह कुंडली हम एक उदाहरण के तौर पर ले रहे हैं।
नक्शा ऐसा बना हुआ होगा, लेकिन आपकी कुंडली के किसी भी खाने में कोई भी अंक लिखा हुआ हो सकता है और किसी भी खाने में कोई भी ग्रह बैठा हुआ हो सकता है। हमें जानना है शादी कब होगी, तो यह जानकारी देता है इस कुंडली में जिस खाने में सात लिखा हुआ है, इस खाने से हम समझते हैं शादी कब होगी। अब इस खाने में आपकी कुंडली में एक से बारह तक कोई भी अंक लिखा हुआ हो सकता है, हमें अंक से कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ खाना देखना है। इस कुंडली के जिस खाने में सात लिखा है, इस खाने में आपकी कुंडली में पुण्य ग्रह बैठते हैं। पुण्य ग्रह कौन से हैं? जैसे गुरु है, शुक्र है, चंद्र है, बुध है। इन चारों ग्रहों में से कोई भी ग्रह बैठा हुआ है और उस ग्रह की महादशा या अंतरदशा आ जाती है। महादशा अंतरदशा कुंडली के पीछे देखेंगे तो विंशोत्तरी दशा के नाम से पेज होता है, उसमें डेट वाइज बहुत क्लियर लिखा रहता है कि किस ग्रह की दशा कहां से कब तक चलेगी। तो इन चार ग्रहों में से जो पुण्य ग्रह है, इसमें से किसी भी ग्रह की महादशा या अंतरदशा आ जाती है तो वह समय शादी का रिश्ता पक्का होने का प्रबल योग बना देता है। दूसरा सूत्र है, किसी भी लड़की को बृहस्पति की कुंडली में गुरु कहीं भी बैठा हुआ हो, नीच राशि में नहीं होना चाहिए, राहु के साथ नहीं होना चाहिए। ऐसी शुभ स्थिति में गुरु बैठा हो, उसकी महादशा अंतरदशा आ जाए तो उस समय काल में लड़कियों की शादी का रिश्ता पक्का होने का प्रबल योग बनता है। ऐसे ही लड़कों की कुंडली में शुक्र की महादशा या अंतरदशा आती है तो वह समय काल उसकी शादी का रिश्ता निश्चित रूप से पक्का बना देता है। शर्त इतनी है कि शुक्र पीड़ित नहीं होना चाहिए, नीच राशि में नहीं होना चाहिए। तो यह बहुत ही पावरफुल सूत्र है। देखिए, यदि शादी कब होगी, हम इसे लेकर के बहुत सारे सूत्र देखें तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। मैं वह सूत्र ओनली आपको बता रहा हूं जो अनुभव में बहुत ज्यादा सटीक बैठते हैं। तो यह बहुत ही पावरफुल सूत्र है। इसके अलावा तीसरा सूत्र है, इस कुंडली में जहां सात लिखा हुआ है, इस कुंडली में जहां पर सात लिखा हुआ है, इस खाने में कोई भी नौ ग्रहों में से कोई भी ग्रह बैठा हुआ हो, उस ग्रह की महादशा या अंतर्दशा आती है तो उसमें भी शादी का रिश्ता पक्का होने का प्रबल योग बनता है। लेकिन इस कुंडली के जिस खाने में सात लिखा है, इस खाने में यदि राहु होगा, शनि होगा, मंगल होगा, सूर्य होगा, इनमें से कोई भी ग्रह होगा तो ये बार बार व्यवधान करता रहता है शादी होने में। शादी के रिश्ते के लिए बातें चलेगी, बार बार ब्रेक होती रहेगी, बातें बार बार कट होती रहेगी। तो किसी की भी कुंडली में, इस कुंडली के जहां जिस खाने में सात लिखा है वहां पे सूर्य है, राहु है, मंगल है या शनि है, इनमें से कोई भी ग्रह है और बार बार व्यवधान आता है तो किसी अच्छे ज्योतिषी से अपनी कुंडली को प्रॉपर डिटेल में, डेप्थ में कैलकुलेट जरूर करा लें। वो निश्चित रूप से आपको सॉल्यूशन देगा, उससे जल्दी से जल्दी शादी का रिश्ता अवश्य पक्का हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं कि शादी कहां किस दिशा में होगी, तो यह जानने के लिए आप साइड में ये जो कुंडली देख रहे हैं ना, क्योंकि यही खाना बताता है सब। मैरिज से रिलेटेड कुछ भी जानना है तो इस कुंडली के जिस खाने में सात लिखा हुआ है, इस खाने में आपकी कुंडली में यदि एक लिखा है, पांच लिखा है या नौ लिखा है, तो ऐसे लड़के लड़कियों की शादी का रिश्ता पूर्व दिशा की तरफ पक्का होने का प्रबल योग बनता है। पूर्व दिशा में जन्म स्थान से या वर्तमान समय में आप रह रहे हैं, पूर्व दिशा में जो भी सिटी शहर पड़ता है उस डायरेक्शन में प्रयास करना चाहिए, शादी का रिश्ता पक्का होने की प्रबल कंडीशन होती है। जिन लड़के लड़कियों की कुंडली में, इस कुंडली में जहां सात लिखा है वहां पर छह लिखा है, दो लिखा है या दस लिखा हुआ है, तो ऐसे लड़के लड़कियों की शादी का रिश्ता पश्चिम दिशा की तरफ जो भी सिटी शहर पड़ता है, जहां वर्तमान समय में आप रह रहे हैं या जन्मभूमि है, जिस लड़का या लड़की की जन्मभूमि है, वहां से पश्चिम दिशा की तरफ शादी का रिश्ता पक्का होने का प्रबल योग बनता है। इन सूत्रों को लिख के रख लो, आपके आगे भी काम आएंगे। इस कुंडली के जिस खाने में सात लिखा है, इस खाने में किसी भी लड़का या लड़की की कुंडली में तीन, सात या ग्यारह लिखा हुआ है, तो ऐसे लड़के लड़कियों की शादी उत्तर दिशा की तरफ, जन्म स्थान से या वर्तमान समय में रह रहे हैं वहां से उत्तर दिशा की तरफ जो भी सिटी शहर पड़ता है उधर से शादी का रिश्ता पक्का होने की प्रबल कंडीशन बनती है। इस कुंडली के जिस खाने में सात लिखा है, इस खाने में किसी भी लड़का या लड़की की कुंडली में चार लिखा है, आठ लिखा है या बारह लिखा हुआ है, तो ऐसे लड़के लड़कियों की शादी का रिश्ता दक्षिण दिशा की तरफ से पक्का होने की प्रबल कंडीशन बनती है। वर्तमान समय में रह रहे हैं या जहां जन्मभूमि है वहां से दक्षिण दिशा की तरफ प्रयास करना चाहिए, इस दिशा से शादी का रिश्ता पक्का होने का प्रबल योग बनता है। कैसा मिलेगा लेकिन जीवन साथी, किससे होगी शादी, तो ये जानने के भी विविध सूत्र हैं, उनमें से मैं कुछ खास प्रभावी सूत्रों को लेता हूं और इसमें सबसे पहला सूत्र हम लेंगे, यदि किसी भी लड़का या लड़की की कुंडली में, इस कुंडली के जिस खाने में सात लिखा हुआ है, इस खाने में तीन, चार, नौ या दस का अंक लिखा हुआ है, तो ऐसे लड़के लड़कियों को जो जीवन साथी मिलता है वो कदकाठी सामान्यता ठीक रहती है, रंग रूप स्वभाव भी सामान्यतः ठीक रहता है। किसी टेक्निकल फील्ड से या एजुकेशन फील्ड से या एक बहुत अच्छा बिजनेसमैन जीवन साथी के रूप में प्राप्त होने की प्रबल कंडीशन बनती है। इससे आगे बढ़ें, जिन लड़के लड़कियों की कुंडली में, इस कुंडली के जिस खाने में सात का अंक लिखा है, इस खाने में एक, चार, सात या दस का अंक लिखा हुआ है, तो ऐसे लड़के लड़कियों को जो जीवन साथी मिलता है वो कहीं ना कहीं दिखने में सुंदर होगा, गौर वर्ण का होगा, उस, उसके अंदर एक विशेष प्रकार की सौम्यता होगी, यानी जीवन साथी जो मिलता है वो श्रेष्ठ मिलता है, अच्छा जीवन साथी मिलने का योग बनता है। प्रोफेशन से बात करें तो डॉक्टर, इंजीनियर या बैंकिंग सेक्टर से, या कोई बहुत अच्छा बिजनेसमैन हो सकता है, खाने पीने से रिलेटेड कोई भी कार्य हो, ऐसे कार्य से संबंधित।
तो इन अंकों के माध्यम से आप पता कर सकते हैं। इससे आगे बढ़े, जिन लड़के लड़कियों की कुंडली में, इस कुंडली के जिस खाने में सात लिखा है वहां पर एक लिखा है, दो लिखा है, ग्यारह या बारह का अंक लिखा हुआ है, तो ऐसे लोगों को जो जीवन साथी मिलता है सामान्यतः कद काठी उनकी बराबर होती है, कद काठी बराबर होती है। और थोड़ा सा नेचर वाइज देखें तो छोटी छोटी बात पे क्रोध करने वाला अग्रेसिव नेचर की स्थितियां वहां पर देखी जाती है। और उसके कार्य क्षेत्र की बात करें तो जैसे पुलिस है, आर्मी है, रियल एस्टेट से संबंधित कोई काम हो सकता है, उसका बैंकिंग सेक्टर से संबंधित कोई कार्य हो सकता है, कमीशन से रिलेटेड कोई कार्य करने वाला जीवन साथी मिलने की प्रबल कंडीशन बनती है। इससे आगे बढ़े, जिन लड़के लड़कियों की कुंडली में, इस कुंडली के जिस खाने में सात लिखा है, इस खाने में पांच लिखा है, छह लिखा है, सात लिखा है या आठ का अंक लिखा हुआ है, तो ऐसे लड़के लड़कियों को जो जीवन साथी मिलता है वह सामान्यतः अपने से लंबा हो सकता है। हाइट में आपकी जो हाइट है उससे सामान्यतः लंबा या बराबर हो सकता है। और बात करें उसके रंग रूप स्वभाव की तो वो आपसे दिखने में ज्यादा आकर्षक हो सकता है। रंग रूप स्वभाव की स्थिति उसकी अच्छी रहती है। सामान्यतः ऐसे लोगों को जो जीवन साथी मिलता है वो केयर करने वाला, सम्मान करने वाला मिलता है। और यदि उसकी व्यवसायिक स्थिति की बात करें तो किसी टेक्निकल फील्ड से रिलेटेड उसका कार्य हो सकता है, इंजीनियर हो सकता है, डॉक्टर हो सकता है या एजुकेशन फील्ड से संबंधित कोई कार्य हो सकता है और किसी ना किसी प्रकार से कमीशन से जुड़ा हुआ कोई कार्य उसका हो सकता है। तो ये ये कुछ छोटे-छोटे नियम हैं, बहुत आसान तरीके हैं जिससे आप सामान्यतः पता कर सकते हो कि शादी कब हो सकती है, कहां हो सकती है, होगी तो जीवन साथी कैसा मिल सकता है। क्योंकि मैं इसकी ज्योतिष शास्त्र की जो डेप्थ कैलकुलेशन है ना, नवांश वगैरह में जाके वो बताऊंगा तो किसी को समझ में ही नहीं आएगी। उस कैलकुलेशन को साधारणतः एक अच्छा ज्योतिषी ही करके आपको बता सकता है। तो मैं कोशिश करता हूं कि यहां इस चैनल के माध्यम से छोटे-छोटे ऐसे प्रभावी सूत्र हैं जो आप लोगों को बताता रहूं ताकि आप लोग नोट करते, नोट करें और खुद ही सीखते रहें। शादी कब होगी कैसे देखते हैं, खुद भी सीखें, खुद का भी देखें और दूसरे लोगों की भी आप हेल्प कर सकते हो। कहां होगी, किससे होगी, जल्दी से जल्दी शादी के रिश्ते पक्के होने के कौन-कौन से चमत्कारी उपाय आप कर सकते हो। तो ऐसी जानकारियां निरंतर प्रॉपर रिसर्च के साथ Jyotish guru ji YouTube channel पर लेकर के मैं हमेशा उपस्थित रहता हूं। प्रिय दर्शकों, एक ही निवेदन है कि इस वीडियो को बहुत रिसर्च के साथ और मैंने जो अनुभव किया इन सूत्रों को बड़ा आसानी से आपके समक्ष परोस दिया है, तो आपको हो सकता है कि इसकी इतनी कदर ना हो, लेकिन जो ज्योतिष के जिज्ञासु जन हैं, जो ज्योतिष में कुछ समझना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने लिए ही देखने की जिज्ञासा रखते हैं, ऐसे लोगों को निश्चित रूप से यह प्रोग्राम बहुत अच्छा लगा होगा। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर शेयर करिएगा।
क्योंकि आपके शेयर करने से ये वीडियो किसी ऐसे व्यक्ति के पास पहुंचता है जिसको बहुत आवश्यकता है ऐसे प्रश्नों का सटीक जवाब प्राप्त करने के लिए, तो उसकी जो अंतरात्मा आपको बहुत आशीष देगी, दुआ देगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, मैं फिर से एक बार कह दूं, सब्सक्राइब कर लीजिए, इसमें आपका कुछ नहीं जाता और मुझे भी आपके सब्सक्राइब करने से ऐसा कुछ नहीं मिलता, लेकिन मुझे एक जुनून आता है, अंदर से एक शुभ ऊर्जा मिलती है। एक तरीके से आपका सब्सक्राइब करना एक पॉजिटिव एनर्जी देता है मुझे और आगे बहुत अच्छे से इस विषय पर का, कार्य करने का एक कॉन्फिडेंस आता है। तो जानकारी अच्छी लगी और इस प्रकार की जानकारी हमेशा चाहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना और मेरे द्वारा अपनी जन्म पत्रिका का साइंटिफिक सटीक ज्योतिषीय विश्लेषण प्राप्त करना चाहते हैं तो जो स्क्रीन पर नंबर दिया गया आप मुझे यहां पे संपर्क कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही था। देखते रहिएगा आप हमारा Jyotish guru ji YouTube channel.